जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Ahamad Technology में। दोस्तों इस वीडियो में हम FOUNDER NAME पे डिस्कस करने वाले हैं। ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है ट्रिपल सी एग्जाम के लिए, O Level exam के लिए और भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको ध्यान से देखना है। खासकर ट्रिपल सी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ट्रिपल सी एग्जाम में हर शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं कि गूगल के फाउंडर कौन है, पेटीएम के फाउंडर कौन है, अमेज़ोन के फाउंडर कौन है। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछता है, इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद जरूर कर लें। साथ में पेन और नोटबुक लेके बैठें, साथ साथ नोट डाउन करें। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाद में भी आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं, लेकिन इसको आप याद जरूर कर लीजिए। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो है वो है लिनक्स। ये सभी जानते हैं आप, ऑपरेटिंग सिस्टम होता है एक तरह का, फ्री होता है, ओपन सोर्स होता है, फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। इसके संस्थापक कौन है ये आपसे पूछा है, तो इसके जो फाउंडर है दोस्तों, संस्थापक हैं लिनस टोरवाल्ड्स, इसके संस्थापक माने जाते हैं, फाउंडर माने जाते हैं। नेक्स्ट है लिब्रेऑफिस, ये भी फ्री ओपन सोर्स होता है। लिब्रेऑफिस कैल्क, इंप्रेस और राइटर इसके पार्ट हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा मार्को बोरिस, इसका आंसर हो जाएगा, इसके जो फाउंडर हैं। सेकंड आपका लिंक्डइन। लिंक्डइन आप यहाँ पे जॉब भी सर्च कर सकते हैं, अच्छा प्लेटफॉर्म है ये। इसके जो संस्थापक है, फाउंडर हैं रेड हॉफमैन, इसके फाउंडर माने जाते हैं। नेक्स्ट आपका ईमेल। ईमेल के संस्थापक कौन है, इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ईमेल और जीमेल, जीमेल के आप सभी को बताना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जीमेल के फाउंडर कौन है। ईमेल के फाउंडर हम बता देते हैं आपको, रे टॉमलिंसन ईमेल के फाउंडर माने जाते हैं। नेक्स्ट है उबंटू, ये भी एक ओपन सोर्स होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम ही होता है, फ्री होता है उबंटू। उबंटू के जो संस्थापक हैं वो है मार्क शटलवर्थ, इसका आंसर हो जाएगा। सेकंड है आपका विंडोज़। विंडोज़ भी एक तरीके का ओपन सोर्स, वो सॉरी ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, लेकिन ये ओपन सोर्स नहीं होता है। उसी तरीके से यूनिक्स भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, लेकिन फ्री नहीं होता है, ओपन सोर्स नहीं होता है, इसके लिए आपको पैसे देने पड़ते हैं, इसका लाइसेंस लेना पड़ता है। तो विंडोज़ के संस्थापक हैं बिल गेट्स, ये आप सभी जानते हैं, इनसे सभी परिचित हैं, काफ़ी अमीर आदमी की लिस्ट में ये आते हैं। नेक्स्ट है यूनिक्स। यूनिक्स के जो हैं Dennis Ritchie and Ken Thompson, इसका आंसर हो जाएगा, दो आदमी को इसका संस्थापक माना जाता है। नेक्स्ट है क्यू आर कोड, जिससे स्कैन करके आप पे पे वगैरह करते हैं। क्यू आर कोड आप सभी जानते हैं, इसके जो संस्थापक हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डेनसो वेब, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्रेडिट कार्ड। क्रेडिट कार्ड के संस्थापक कौन है, फाउंडर कौन है, आंसर हो जाएगा जॉन बिगिंस, आंसर हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है। पेटीएम, पेटीएम मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, ये ट्रिपल सी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। विजय शेखर शर्मा पेटीएम के संस्थापक माने जाते हैं, फाउंडर माने जाते हैं। नेक्स्ट है ब्लॉकचेन। ब्लॉकचेन के फाउंडर कौन है, सतोशी नाकामोटो, आप सभी जानते हैं, इनसे सभी परिचित हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ब्लॉकचेन के संस्थापक सतोशी नाकामोटो।
नेक्स्ट है आपका वॉलमार्ट के संस्थापक कौन है? इसका आंसर हो जाएगा सेम वॉल्टन। इसका आंसर हो जाएगा 1962 में स्थापना हुई थी। अगर स्थापना पूछे या संस्थापक पूछे आप बता सकते हैं, इसीलिए आप पेन और कॉपी लेके बैठे इसके स्थापना वर्ष और इनके संस्थापक के नाम साथ साथ लिखते चलें। वॉलमार्ट के इंपॉर्टेंट है सैम वॉल्टन, 1962 यानी उन्नीस सौ बासठ में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है पेटीएम। पेटीएम के मैंने अभी आपको बताया विजय शेखर शर्मा। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि ये कब स्थापित हुआ था, तो 2010 में। 2010 में इसकी स्थापना हुई थी। कभी-कभी FOUNDER NAME ना पूछ के स्थापना भी पूछ लेता है कि कब हुई थी पेटीएम की, तो 2010 में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है गूगल। गूगल के संस्थापक कौन है? आप सभी परिचित हैं गूगल से। गूगल के संस्थापक कौन है यहाँ पे पूछा है, तो आंसर हो जाएगा लेरी पेज और सर्फ बिन। दो पर्सन को इसका संस्थापक माना जाता है। फर्स्ट है लेरी पेज और सेकंड है सर्फ बिन। जहाँ पे भी आपको मिलेगा दोनों का नाम देखने को मिलेगा। नाइनटीन नाइनटी नाइनटीन नाइनटी एट में इसकी स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसकी क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। सेकंड है आपका माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक कौन है? बिल गेट्स आंसर हो जाएगा, आप सभी जानते हैं बिल गेट्स और पॉल एलन, दो पर्सन को इसका संस्थापक माना जाता है। बिल गेट्स और पॉल एलन 1975 में, 1975 में इसकी स्थापना हुई थी माइक्रोसॉफ्ट की। नेक्स्ट है व्हाट्सअप। व्हाट्सअप के संस्थापक कौन है? आंसर हो जाएगा ब्रायन एक्टन, जैन कॉम। 2009 में इसकी स्थापना हुई थी व्हाट्सअप की, जो आप सभी यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है अमेज़न। अमेज़न के संस्थापक कौन है? ये काफ़ी पॉपुलर है और आपके ऑनलाइन शॉपिंग के लिए सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे आप ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह भी करते हैं, तो इम्पोर्टेंट है। अमेज़न के संस्थापक जेफ बेजोस आंसर हो जाएगा और नाइनटीन नाइन्टी फोर, उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट के संस्थापक कौन है? ये भी इंपॉर्टेंट है। फ्लिपकार्ट, यहाँ पे भी आप ऑनलाइन वगैरह शॉपिंग करते हो। इसका आंसर हो जाएगा सचिन बंसल और बिन्नी बंसल। 2007 में इसकी स्थापना हुई थी। आपको स्थापना वर्ष भी याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है। याहू के संस्थापक कौन है? डेविड फिलो, जेरी यंग। नो, उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। इसके जो फाउंडर हैं David Filo, Jerry Yang answer हो जाएगा। 9 है आपका एप्पल के संस्थापक कौन है? एप्पल के संस्थापक स्टीव जॉब्स इसके संस्थापक है, फाउंडर माने जाते हैं। उन्नीस सौ छिहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद कर लें, नोट कर लें। नेक्स्ट है आपका 10 नंबर पे विकिपीडिया के संस्थापक कौन है? विकिपीडिया के संस्थापक इंपॉर्टेंट है, आंसर हो जाएगा जिमी वेल्स। 2001 में इसकी स्थापना हुई थी। विकिपीडिया की अगर पूछे स्थापना कब हुई तो 2001 में किसने की? जिमी वेल्स ने की। 11 नंबर पे है मोटोरोला के संस्थापक कौन है?
मोटोरोला पर इंपॉर्टेंट है, पॉल एंड जोसेफ गैबलिन, इसका आंसर हो जाएगा 1928 में इसकी स्थापना हुई थी। 12 नंबर पे है फेसबुक के संस्थापक कौन है? मोस्ट इंपोर्टेंट है ट्रिपल सी एग्जाम के लिए, ट्रिपल सी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। फेसबुक के संस्थापक कौन है? आंसर हो जाएगा मार्क जुकरबर्ग, आप सभी जानते हैं। और सबसे पॉपुलर ये सोशल मीडिया की साइट है फेसबुक, इसकी सबसे ज़्यादा यूज़र है। आंसर हो जाएगा मार्क जुकरबर्ग। और स्थापना कब हुई? 2004 में, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन तेरह नंबर पॉइंट पे है आपका, अलीबाबा के संस्थापक कौन है? अलीबाबा के संस्थापक कौन है? इसका आंसर हो जाएगा जैक मा। और स्थापना कब हुई? 1999 में इसकी स्थापना हुई। चौदह नंबर पे है नोकिया के संस्थापक कौन है? नोकिया आप सभी जानते हैं, नोकिया के फ़ोन सबसे पहले चला करते थे और सबसे प्रसिद्ध भी थे, तो इसका जो आंसर हो जाएगा फ्रेडरिक आइडस्टम लियो मैचलिन, इसका आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर पे है आपका रिलायंस। रिलायंस के संस्थापक कौन है? धीरू भाई अंबानी, आप सभी इनसे परिचित हैं, सभी जानते हैं। उन्नीस सौ सत्तानवे में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है ईबे। ईबे के संस्थापक कौन है? ईबे के संस्थापक कौन है और इसकी स्थापना कब हुई? इस तरीके से क्वेश्चन पूछता है। तो इसके जो फाउंडर माने जाते हैं, संस्थापक माने जाते हैं, पीरी उम्मीदवार माने जाते हैं। उन्नीस सौ पचानवे में इसकी स्थापना हुई थी। क्वेश्चन सत्रह नंबर पॉइंट पे आपका ट्विटर के संस्थापक कौन है? ट्विटर इंपॉर्टेंट है भाई, ट्विटर क्या है? इंपॉर्टेंट है। और इस तरह इससे जो O Level का एग्जाम हुआ था, एक क्वेश्चन आया था कि कितने वर्ड मैक्सिमम में आप ट्वीट कर सकते हैं ट्विटर पे, कितने वर्ड में मैक्सिमम, तो इसका जो आंसर होगा, इसका जो भाई आपका आंसर होगा वो हो जाएगा 280 कैरेक्टर में आप ट्वीट कर सकते हैं ट्विटर पे। ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, इससे अधिक से नहीं कर सकते, ठीक है। 280 में आप ट्वीट कर सकते हैं। और इसकी स्थापना हुई थी 2006 में, किसने की थी? जैक डोर्स ने की थी। 18 नंबर पे है इंस्टाग्राम के संस्थापक कौन है? आंसर हो जाएगा आपका केविन सिस्ट्रोम, माइक क्रीजर। ये इंपॉर्टेंट है, कब हुई थी स्थापना? 2010 में इसकी स्थापना हुई थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है आपका यूट्यूब के संस्थापक कौन है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यूट्यूब काफ़ी फेमस भी है, जावेद करीम स्टी चेन, इसका आंसर हो जाएगा 2005 में इसकी स्थापना हुई थी और फाउंडर है आपका जावेद करीम स्टी। 20 नंबर पे है स्काइप के संस्थापक कौन है? इसके जो फाउंडर हैं निकाल्स जेनस्ट्रोम जेनस, आंसर हो जाएगा 2003 में इसकी क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। 21 नंबर पे है टेस्ला। टेस्ला के संस्थापक कौन है? एलोन मस्क, आंसर हो जाएगा भाई 2003 में इसकी स्थापना हुई थी। फाउंडर पूछे तो एलोन मस्क, स्थापना कब हुई थी? 2003 में हुई थी। 22 नंबर पे है इंटेल के संस्थापक कौन है? गार्डन मूरे। कौन है? गार्डन मूरे, नाम याद रखिएगा, 1968 में इसकी स्थापना हुई थी।
तेईस नंबर पे आपका सैमसंग के संस्थापक कौन है? सैमसंग के फाउंडर कौन है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ली ब्योंग चुल, इसका आंसर हो जाएगा। 1938 में, 1938 में इसका स्थापना हुई थी, इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद आपका एक्सयूमी के संस्थापक कौन है? आंसर हो जाएगा आपका लीजन। कौन हो जाएगा भाई? लीजन ने इसकी स्थापना की थी। कब की थी? 2010 में की थी। ये भी आपको याद रखना है। वीडियो दोस्तों अच्छी लगी हो तो वीडियो को सभी लाइक कीजिएगा, चैनल को सभी बच्चे सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को सभी बच्चे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।